Friend this is Abhishek Sinha. हमने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि जो चार प्रमुख जनजाति हैं, वो मध्य एशिया से उठ के भारत आते हैं। कब आते हैं? जब अशोक के वंशज कहीं ना कहीं बहुत अलग अलग टुकड़े में बट जाते हैं। अशोक के वंशज जो होते हैं, वो आपस में ही लड़के अपना अलग अलग सीमा क्षेत्र, अपना अलग अलग शासन क्षेत्र बना लेते हैं। तो फिर क्या होता है कि भारत कमज़ोर हो जाता है। हम बहुत बार बताएँ कि जब जब घर टूटेगा, पड़ोसी आके लूटेगा, ऐसा कुछ तो कहावत है। तो वही स्थिति था, जो अशोक के वंशज आते हैं, वो सब भाई आपस में ही लड़ लेते हैं और फिर अपना अलग अलग सत्ता को इस्टेब्लिश करते हैं। तो जिससे क्या होता है कि जो मिडिल ऑफ़ एशिया जो विदेशी लोग हैं, जो विदेशी दुश्मन लोग हैं, वो बेजोर फ़ायदा उठाते हैं इस बात का, क्योंकि आपस में ही सब राजा भारत में अलग अलग छोटा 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 टेरिटोरी में राज करते हैं। मतलब एक संपूर्ण अखंड भारत पे, एक संपूर्ण भारत पे कोई एक राजा के द्वारा शासन नहीं किया जा रहा था, ऐसा ही कुछ कहानी भारत में उस वक्त बन गया था। आप चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास देखेंगे तो उस उस समय चंद्रगुप्त मौर्य पूरा अखंड भारत पे स्वयं अकेले ही शासन कर रहे थे। अशोक तक में भी यही चलता है। और भी जो महत्वपूर्ण शासक आप मगध साइड भी देखेंगे तो बहुत अच्छा रहा है सब कुछ। लेकिन जब अशोक के वंशज आते हैं तो फिर देखने में थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपस में सभी भाई बंटवारा कर लेता है, बंटने लगता है और सभी आपस में लड़ते हैं और सभी छोटा छोटा भारत को कई टुकड़ों में तोड़ देते हैं। तो तोड़ने का रिज़ल्ट क्या होता है कि जो विदेशी आक्रमणकारी हैं मिडिल ऑफ़ एशिया से, वो सब आक्रमण करते हैं और वो जीतते चले जाते हैं। उनमें से कुछ बड़े इम्पोर्टेंट जनजाति हैं, जैसे कि आप इससे पहले वाले वीडियो पढ़े होंगे तो इंडो ग्रीक हिंद यूनानी जिसे हिंदी में कहेंगे, आपका शक भी था, पल्लव भी था, कुषाण भी था। तो कल वाले वीडियो तक हम आपको शक अच्छे से पढ़ा दिए थे, शक वगैरह के बारे में, पल्लव के बारे में, या फिर आप कह लो हिंद यूनानी वगैरह के बारे में अच्छे से बताए थे। आज के वीडियो में हम कुषाण को थोड़ा सा डिटेल्स में पढ़ाने वाले हैं, उसके बाद हम थोड़ा सा डिटेल से आपको वारकी से समझ में आएगा कि कुषाण जो वंश हैं वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट रहा है, जो कि सबसे बाद में भारत में आए हैं। ठीक है, कहाँ से आए हैं? मिडिल ऑफ़ एशिया से उठ के ये भी भारत में आए हैं। कुषाण के संबंध में आपको सिर्फ एक ही बात याद रखना है कि जो यूची है और तोखड़ी है, ये दोनों कुषाण वंश के एकदम महत्वपूर्ण जनजाति होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये यूची जनजाति हैं, तोखड़ी जनजाति हैं, एक्चुअली ये सब मिडिल ऑफ एशिया में बसते थे। तो हाँ, मिडिल ऑफ एशिया में ये सब जनजाति बसते थे। अच्छा, ये सब आए कहाँ से थे? तो चीन जो क्षेत्र है, चीन से उठ के गए थे मिडिल ऑफ एशिया में, क्योंकि इन लोगों का अगर फोर फादर को देखा जाए, पूर्वज को देखा जाए, तो उनका ताल्लुक चाइना से था और चाइना से उठ के कहाँ चले गए थे? मिडिल ऑफ एशिया में। और फिर मिडिल ऑफ एशिया में जाने के बाद इन ठोस प्लानिंग करके भारत में कुषाण वंश का इस्टेब्लिश कर लेते हैं और जो भी भारत के राजा रहते हैं तो इन लोग की स्ट्रेटजी से हार जाते हैं कहीं ना कहीं, तो फिर ना भारत में कुषाण वंश की स्थापना हो जाती है, ठीक है। दो जनजाति यूची और तोखड़ी, ये दोनों एक्चुअली एक ही नाम है, लेकिन इसको दो अलग-अलग शब्द में बयां किया गया है, ठीक है। चीज़ें समझ में आ रहा है। ये सब चीन से ताल्लुक़ रखते थे इनके पूर्वज लोग, और ये सब मिडिल ऑफ एशिया पे कब्जा किए थे और काफ़ी दिन राज किए मिडिल ऑफ एशिया से, एशिया पे। फिर उठ करके ये आते हैं भारत, भारत में, और भारत को भी लगभग जीत ही लेते हैं और यहाँ पे भी अपना शासन क्षेत्र को एस्टेब्लिश कर देते हैं, ठीक है। एक चीज़ थोड़ा सा आप ध्यान में रखो कि जो चीन है, जो चीन के बड़े-बड़े और भी जो अलग-अलग जनजाति हैं वो चाह के भी भारत पे आक्रमण नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आप देखोगे थोड़ा सा ज्योग्राफिकल एरिया जो है उसकी बनावट से आप समझ जाओगे कि जो हिमालय पर्वत है वो कंप्लीट रूप से डिवाइड कर रखा है भारत को और चीन। चीन एक तरफ है, भारत एक तरफ है। तो हिमालय पर्वत होने के कारण मतलब चीनी जो जनजाति है चाह के भी भारत में प्रवेश नहीं कर पाती है, उनके लिए काफ़ी टफ हो जाता है। बहुत पहाड़ को नांगना पड़ेगा, एक तो बहुत ऊंचा पहाड़ है, सभी सैनिक को चढ़ना, फिर भारत में उतरना, अगर भारत में गलती से भी हार गया तो फिर भाग के वापस ना भाग जाना, तो ये सब चैलेंज है चीन के पास। आज के डेट में भी चीन से भारत को बहुत कम खतरा रहता है, पर्वत से ही एकदम डिवाइड है, है ना। कुछ गिना चुना क्षेत्र है, जैसे कि आप सियाचिन के बॉर्डर चले जाओ तो उस साइड थोड़ा सा है, मतलब थोड़ा सा मतलब आप फिर भी उधर बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमा रहता है, ठंडा मतलब माइनस में वहाँ का अभी भी सेल्सियस देखोगे तो एकदम माइनस में टेम्परेचर रहता है। तो खैर पहाड़ है, ऊंचा ऊंचा पहाड़ है, जिससे कि भारत कंप्लीट रूप से भारत और चीन अलग हुआ है हिमालय पर्वत के कारण। शुरू से ही पूरा का पूरा इतिहास देखा जाए तो चीन जो है हमारे भारत पे कभी भी डायरेक्ट रूप से आक्रमण नहीं कर पाया है, क्योंकि सबसे बड़ा जो ऑब्स्टिकल है वो हिमालय पर्वत के होने के कारण ही चीन कभी भारत पे आक्रमण नहीं कर पाया है। तो चीन के जो यूची और तोखड़ी जनजाति हैं वो उठ के मध्य एशिया चले जाते हैं और वही आक्रमण बोल डालते हैं भारत पे, क्योंकि मिडिल ऑफ एशिया से आपका देखा जाए तो वो जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान वाला जो क्षेत्र होते हुए जो भारत के सीमा, भारत में प्रवेश करने का रास्ता है, काफ़ी आसान हो जाता है, स्थल मार्ग से ही जुड़ा हुआ है, है ना। आप चले जाओगे सिंध पंजाब के तरफ तो उधर से जो लाहौर वाला रीजन है उधर से गेट खुला हुआ ही है, स्थल मार्ग के थ्रू विदेशी लोग पाकिस्तान होते हुए भारत प्रवेश कर जाते हैं, तो बहुत आसानी से मिडिल ऑफ एशिया वाले भारत आराम से घोड़ा वगैरह से दौड़ के भी आ सकते हैं, लौट सकते हैं। आज की डेट में भी आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है, रोड एकदम बना हुआ है बढ़िया से, लेकिन चाइना जाना थोड़ा टफ हो जाता है, पहाड़ को नांगना है, फ्लाइट से जाना पड़ता है ना।
तो समझिए, शुरू से ही जो बनावट रहा है ज्योग्राफिकल एरिया ही इतना हम लोग को गॉड गिफ्टेड मिला है, इसके वजह से आज हमारा भारत चीन से कम से कम काफ़ी सुरक्षित रहता है। लेकिन फिर भी कुषाण जो है वो पहले मिडिल ऑफ़ एशिया पे राज करता है, फिर वहाँ से अपना मन बनाता है कहाँ आने का, भारत आने का। तो थोड़ा सा कहानी तो पेचीदा हो ही गया क्योंकि चीनी जनजाति है ये, इनके फोर फादर सब चीनी ही रहे हैं, पूर्वज सब। तो चीनी होने के कारण भी भारत में प्रवेश कर गए, क्योंकि पहले मिडिल ऑफ़ एशिया पे ही एक कब्जा जमाए, फिर भारत पे आए। भारत में प्रवेश इन्हों इन्होंने कर तो लिया और करने के बाद इन्होंने कई कबीला छोटा छोटा कबीला जिसको शासन क्षेत्र का जो छोटा इकाई होता है ना बाबू, उसी को कबीला कहा जाता है। तो छोटा छोटा शासन क्षेत्र करने के लिए इन्होंने कबीला बनाया। लगभग पाँच कबीला जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ़ व्यू से, और जो कुषाण थे उन्होंने लगभग पाँच कबीला को जन्म दिया भारत में। अलग अलग पाँच जगह इन्होंने शासन कर रहा था। तो कुषाण नहीं, जो जनजाति अभी आपको बताए ना, यूची हो गया या फिर तोखड़ी, ये जनजाति भारत में लगभग पाँच छोटे छोटे कबीला बनाए थे शासन क्षेत्र के लिए। तो उनमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट कबीला था उन पाँचों में, तो उसका नाम है कुषाण। कुषाण नाम का जो कबीला है, जो शासन क्षेत्र है, वो सबसे महत्वपूर्ण रहा है। और इतिहास में अधिकांश सवाल अगर देखा जाए तो आपको कुषाण से ही आएँगे, ठीक है। कुषाण के कुछ प्रमुख शासक भी हुए हैं जो सत्ता इस्टेब्लिश करने में काफ़ी हेल्प करे हैं, है ना। कुषाण जो कबीलाई वाला क्षेत्र था तो उसमें से बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शासक भी उसके अंदर देखने को मिले हैं। इसी कारण से इसको एक प्रमुख कबीला वाला क्षेत्र कह लो या फिर कुषाण को एक प्रमुख वंश कह लो, इस प्रकार से इतिहास में इसको देखा जा रहा है। कुषाण वंश के जो संस्थापक थे उनका नाम था कुजुक कडफिसेस। क्या नाम था? कुजुक कडफिसेस। नाम थोड़ा अटपटा है लेकिन याद रखना ही है। और इस वंश का जो प्रमुख शासक थे, आप कह लो प्रमुख में तो कुजुक कटफे कडफेसिस तो था ही, अगर दूसरा प्रमुख पूछा जाए तो एक नाम और है, बीम कडफेसिस। ये भी कुषाण वंश के सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इंपॉर्टेंट शासक में से एक थे। बीम कडफेसिस, कुजुक कडफेसिस, ये सब जो संस्थापक के रूप में ही इन लोगों को देखा जाता था, ठीक है। और एक चीज याद रखना, जो कुषाण वंश है, कुषाण वंश में सबसे पहले सोने के सिक्के, क्या बाबू, सोने के सिक्के जारी करने का जो मतलब प्रथा चलाया गया कुषाण वंश में, तो वो आपका बीम कडफिसेस के द्वारा ही सोना का सिक्का जारी करने के लिए सबसे पहले दिखाया गया है। इनके ही द्वारा सोना का सिक्का सबसे पहले जारी किया गया है। और बाद में, काफ़ी बाद में चल करके सोना का सिक्का वगैरह जारी करना भारत में आम हो गया था। शैव धर्म वगैरह जब आते हैं तो सोना का सिक्का वो लोग भी जारी करते हैं, है ना।
शैव संप्रदाय आएँगे तो वो लोग भी इन मतलब थोड़ा सा मतलब इन लोग का भी थोड़ा सा कॉपी करने लगते हैं वियुंग कडफिसिस को, और बहुत बड़ा अलग लेवल का समर्थक भी रहते हैं शैव संप्रदाय, है ना। आप एक चीज़ देखोगे कि जो इस वंश के सबसे ज़्यादा प्रमुख और प्रतापी शासक देखे गए हैं, तो आपको कुषाण वंश के जो सबसे प्रतापी रूप में देखा जाए कि सबसे महत्वपूर्ण, तो कनिष्क का भी एक बहुत बड़ा नाम है। कनिष्क जो है वो 78 ईस्वी, ईस्वी, हम ईसा पूर्व का बात नहीं, ईस्वी का बात कर रहे हैं। 78 ईस्वी में राजा बनता है। कब? कनिष्क कब राजा बनता है? 78 ईस्वी में राजा बनता है। और राजा बनने के उपलक्ष्य में उसने एक उपाधि धारण करता है जिसका नाम रहता है कलंदर की उपाधि। कलंदर की उपाधि को चलवाया, ठीक ना। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा, कनिष्क राजा बना और इन्होंने काफी खुश हुआ, मतलब भाई राजा बन गया कनिष्क, तो जो आपका शक संवत है इस इसको जारी करवा दिया भारत भारत के अंदर शक संवत को। आज के डेट में भी शक संवत, शक जो कैलेंडर है इसको देखा जा रहा है, शक कैलेंडर को भी, क्योंकि ये कैलेंडर जो हमारा जो अभी कैलेंडर है उससे लगभग 58 वर्ष पीछे चल रहा है। क्योंकि अगर आप शक संवत, जो सब शक संवत वाला जो कैलेंडर बना था वो किनके द्वारा बनाया गया था? कुषाण के द्वारा बनाया गया था, कुषाण वंश के द्वारा। अच्छा, कुषाण में कौन सा राजा बनाए थे? कनिष्क बनाए थे। कौन सा कैलेंडर को? शक संवत को। शक संवत क्या है? कैलेंडर है। और ये जो शक संवत कैलेंडर है ये लगभग 58 वर्ष पहले ही बन गया था। हम लोग का भी कौन सा कैलेंडर चल रहा है? ग्रेगोरियन, ग्रेगोरियन कैलेंडर चल रहा है ना। 2000 कितना है? 24 है। अब आप बोलोगे सर ये ग्रेगोरियन कैलेंडर मतलब ये कब बना था? तो ग्रेगोरियन कैलेंडर जब ईसा मसीह का जन्म हुआ था तो तब से माना जा रहा है, तभी बना था। भारत में ग्रेगोरियन कैलेंडर अभी देखा ही मतलब 2024 चल रहा है, राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में देखा जा रहा है ना। अच्छा, एक चीज़ याद रखो, जो आपका शक संवत वाला कैलेंडर है जो कुषाण राजा ही चलाए थे 78 ईस्वी में, तो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में उसे जाना जाता था उस वक्त, क्योंकि भारत में शक संवत जो कैलेंडर था उसको ही प्रैक्टिस किया, मतलब उसको ही लोग देखने लगे थे, उसके अकॉर्डिंग ही डेट वगैरह को देखते थे कि कितना वर्ष है। और भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में इसको प्रयोग भी किया जाता था उस वक्त, ठीक है। विक्रम संवत आते हैं और इन्होंने विक्रम संवत नाम का एक कैलेंडर को, जो विक्रम संवत का जो कैलेंडर है वो शक को, जो शक है ना, शक को हराने के उपलक्ष्य में स्टार्ट किया था। कौन सा कैलेंडर? विक्रम संवत का कैलेंडर। आ रहा है समझ में? देखो कैलेंडर वगैरह में कोई मतलब कंफ्यूज नहीं होने का, क्योंकि विक्रम संवत का जो कैलेंडर है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं निकल के। और जो आपका ये जो विक्रम संवत है इसको भी कहीं ना कहीं भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में माना जाता है। अच्छा, शकों को हराने के उपलक्ष्य में इसको भी जारी किया गया। शक संवत का जो कैलेंडर है इसकी शुरुआत चैत के महीने, जो चैत का महीना था ना, और चैत का महीना जो होता है वो 21 या 22 मार्च से स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि देखो बाबू, हिंदी भी में चैत महीना, और चैत महीना आप ऐसा नहीं कि समझ हो, मतलब समझ में आए। अभी भी आप लोगों के घर में चैत, माघ, आषाढ़ क्या क्या पता नहीं बुजुर्ग लोग बोलते रहते हैं, बोलते हैं ना, फागुन, ये सब हिंदी है। और जो चैत का महीना है ये कब से स्टार्ट होगा? लगभग आप कह लो कि 21 या 22 मार्च से, भी हमको याद नहीं है, लेकिन लगभग 21 या 22 मार्च से ये लगभग स्टार्ट हो जाता है। और इसी कैलेंडर के जो अंतिम महीना है उसको हम फागुन का महीना कहेंगे। कौन सा महीना कहेंगे? फागुन का महीना। कौन सा कैलेंडर के? शक संवत के कैलेंडर का। आप मेरे पढ़ाने के बाद थोड़ा बहुत देखना ल्यूसेंट वगैरह में जाके, तो उसमें थोड़ा बहुत क्लियर किया हुआ है। ग्रेगोरियन कैलेंडर तो अभी हम लोग यूज कर ही रहे हैं, जो कि 78 वर्ष बाद बना। कितना वर्ष बाद? 78 वर्ष बाद जाकर के ये कैलेंडर का निर्माण होता है, जब ईसा मसीह का जन्म होता है तभी ना ग्रेगोरियन कैलेंडर बना, और आज तक हम लोग उसी कैलेंडर के मान्यता दे रहे हैं। ठीक है, जो शक संवत का कैलेंडर है वो पहले बना और ग्रेगोरियन कैलेंडर बाद में बना। अभी 2024 चल रहा है, चल रहा है ना, और आप 2024 में 78 वर्ष को जोड़ दो। कितना वर्ष को? आ, जोड़ नहीं दो, घटा दो, क्योंकि पहले बना है ना, तो माइनस कर देंगे, तभी हमको जो शक संवत का कैलेंडर है वो हमको प्राप्त हो जाएगा। 78 वर्ष जो है वो ग्रेगोरियन कैलेंडर से पीछे चल रहा है। जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है वो 78 वर्ष पीछे चल रहा है, किससे? शक कैलेंडर से। क्योंकि पहले कौन बना? पहले ग्रेगोरियन कैलेंडर बना, बाद में कौन सा कैलेंडर बना? शक संवत बना ना, शक कैलेंडर 78 ईसा ईस्वी में बना है, ईसा पूर्व में नहीं। मतलब ग्रेगोरियन कैलेंडर पहले बन गया, ये तो एक ही ईस्वी में बना है, मतलब ईसा मसीह के जन्म जब हुआ था, तो 78 वर्ष बाद जाकर के शक संवत का कैलेंडर बनता है। तो कहीं ना कहीं अगर शक संवत जो भी जहाँ भी चल रहा है उसमें अगर 78 वर्ष घटा देंगे तो ग्रेगोरियन कैलेंडर निकल जाएगा। इससे पहले हम कल देखे थे विक्रम संवत का कैलेंडर, ये 58 वर्ष जो है ईसा पूर्व में बना है। मतलब एक चीज़ देख लो कि जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है उससे 58 वर्ष आगे चल रहा है।
कौन? विक्रम संवत। जबकि अगर शक का बात करें तो 78 वर्ष छोटा है और ये 58 वर्ष बड़ा है। विक्रम संवत ग्रेगोरियन कैलेंडर से 58 वर्ष बड़ा है, क्योंकि इसका जन्म पहले हुआ, ईसा पूर्व में हुआ था। जबकि ग्रेगोरियन कैलेंडर से 78 वर्ष छोटा है कौन? शक संवत। समझ में आ गया? विक्रम संवत सबसे बड़ा कितना वर्ष का बड़ा है ग्रेगोरियन कैलेंडर से? 58 वर्ष का बड़ा है, क्योंकि अंठावन साल पहले ही इसका जन्म हो चुका था। फिर अंठावन साल बाद ग्रेगोरियन कैलेंडर का जन्म होता है ईसा मसीह के जन्म के साथ। अच्छा, 78 वर्ष और जोड़ दो उसमें तो किसका जन्म होता है? कौन सा कैलेंडर का? शक संवत का, जो शक कैलेंडर है। जो अलग-अलग जनजाति उठ के मिडिल ऑफ एशिया से भारत में आई, तो वो लोग अपने अकॉर्डिंग कैलेंडर वगैरह हराने वराने के उपलक्ष्य में बनाते ही गए। जैसे कि आपका विक्रम संवत है, इन्होंने कैलेंडर जो जारी किया था वो शकों के हराने के उपलक्ष्य में जारी कर दिया था, है ना। ये सब चीज़ें थोड़ा सा याद रखना और इसे वो थोड़ा सा स्टोरी वाइज लिखना तो मज़ा आएगा। आ रहा है चीज़ें समझ में? जो कनिष्क हैं, कौन? कनिष्क राजा, वो आपका उनका शुरुआती का जीवन देखेगा प्रारंभ में तो पश्चिम भारत से आए थे। कहाँ से आए थे? पश्चिम भारत से। और एक चीज़ याद रखना, इन्होंने पाकिस्तान के पुरुषपुर में अपनी राजधानी बनाई, जिसे पेशावर के भी नाम से जाना जाता है। आज पुरुषपुर को कौन सा नाम से जाना जाता है? पेशावर के नाम से जाना जाता है। पेशावर कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान वाले क्षेत्र में पड़ता है। और कनिष्क जो है शुरू में पश्चिम भारत से ही उठ के आए। पश्चिम भारत का मतलब ही हो गया पाकिस्तान वाला क्षेत्र। और पाकिस्तान में कहाँ से कनिष्क आए? पुरुषपुर से आए। पुरुषपुर में ही अपनी राजधानी को इन्होंने बना दिया था, क्योंकि उस वक्त तो अखंड भारत था, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश सब भारत की सीमा क्षेत्र में हुआ करता था। आज आधुनिक भारत में ना ये टूट के अलग हुआ है, पहले तो ऐसा था नहीं। ये चीज़ तो कम से कम इस चीज़ से तो आप लोग फैमिलियर होंगे। और जो पुरुषपुर है, पुरुषपुर में ही इन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी। किसने? कनिष्क ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? पुरुषपुर में। कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है एट प्रेजेंट में, ठीक है। और जिसे आप पेशावर के भी नाम से जान सकते हो, उसी को हम पुरुषपुर कहेंगे। जब धीरे धीरे भारत के अंदर वाला जो क्षेत्र है, मतलब एक्चुअली विस्तार करने लगा, भारत के अंदर वाला क्षेत्र काफ़ी विस्तार करने लगा, आगे बढ़ने लगा, तो इन्होंने अपनी दूसरी राजधानी क्या बनाई? अपनी दूसरी राजधानी मथुरा में स्टेब्लिश कर दी। कहाँ पे एस्टेब्लिश कर दी? मथुरा में। पहली राजधानी कहाँ पे बनाई थी बताइए? पहली राजधानी बनाई थी पेशावर में, और दूसरी राजधानी कहाँ पर बनाई? मथुरा में। किसने?
लीजिए आप, मतलब इतना आपको कॉमन सेंस नहीं है भाई। कनिष्क ने, थोड़ा सा तो याद करिए, कनिष्क ने अपनी शुरू में राजधानी पुरुषपुर में बनाई, ठीक है। अच्छा, पुरुषपुर कहाँ पड़ता है? पेशावर वाले क्षेत्र में पड़ता है, एट प्रेजेंट पाकिस्तान में है। और धीरे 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 ये भारत के क्षेत्र में घुसते चले गए कनिष्क, और इनका विस्तार भारत में ही होने लगा। और फिर इन्होंने अपनी दूसरी राजधानी मथुरा, अभी जाने वृंदावन, मथुरा, जो कृष्ण भगवान, मथुरा वृंदावन वगैरह का नाम सुने हो ना, तो मथुरा उसी साइड, तो मथुरा में ही अपनी राजधानी को एस्टेब्लिश किया। और इसी तरह कनिष्क जो है वो भारत में धीरे धीरे आंतरिक रूप से प्रवेश करना शुरू कर दिया, क्योंकि भाई भारत में वो अपना राजधानी एक तो इस्टेब्लिश कर लिया। पहले तो वो पाकिस्तान में राजधानी था, हालाँकि पाकिस्तान को भी तो पहले भारत ही कहा जाता है, आज ना उसका नाम पाकिस्तान हो गया, पहले ऐसा वैसा नहीं था, सब अखंड भारत में ही आता था। और यहाँ से जो है ना कई प्रश्न आपको पूछे जाएँगे। कनिष्क हो गया, कुषाण वंश से जो पूछे गए प्रश्न है, जो राजधानी वगैरह परिवर्तन है, ये पहले कहाँ थे, बाद में कहाँ उठ के गए, तो पहले आपका कहाँ थे बताइए, जो प्रारंभ पुरुषपुर में थे। पुरुषपुर कहाँ पड़ता है? पेशावर में पड़ता है। फिर बाद में राजधानी कहाँ उठ के चला गया? बाद में राजधानी उठ के मथुरा चला गया। अच्छा, मथुरा कहाँ पड़ता है? तो भारत के सीमा क्षेत्र में पड़ता है, ठीक है। अच्छा, मथुरा में राजधानी कौन बनाया? तो कनिष्क बनाए राजधानी, ठीक है, दूसरी बार। और यहाँ से प्रश्न काफ़ी आपको बीपीएससी वगैरह में, मैपिंग वगैरह से भी काफ़ी प्रश्न देखने को मिला है। भारत के उत्तर पश्चिम सीमा का प्रांत अगर देखा जाए तो मैपिंग में आप कुछ नहीं पढ़ना, आपको हम जितना बता रहे हैं उतना ही पढ़ना। जैसे कि भारत में उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत से लेकर के भारत के जो मध्य भाग वाला जो क्षेत्र है, इसी समय जो हुआ था ना बाबू, उस वक्त याद करो कि रेशम वगैरह का व्यापार काफ़ी मतलब विकसित हो गया था। कहाँ पे? रेशम वगैरह का जो व्यापार था काफ़ी विकसित हो रहा था। मिडिल ऑफ मतलब जो भारत का एकदम मध्य भाग है वहाँ पे रेशम वगैरह का व्यापार काफ़ी विकसित हो रहा था। और एशिया के जो साथ है इसका बिजनेस अच्छा चलता था। जो रेशम का व्यापार है उस वक्त खूब बढ़िया से माल तैयार, मतलब रेशम वगैरह को प्रोड्यूस किया जाता था भारत के मध्य भाग से, और फिर उसको एशिया के लगभग सभी देश में यहाँ से रेशम एक्सपोर्ट किया जाता था। रेशम का व्यापार खूब बढ़िया होता था। कनिष्क का जो शासन था, जिसके कारण उस मार्ग से होने वाले जो व्यापार पे टैक्स लगाते थे, है ना, क्योंकि कनिष्क जो जब आए थे भारत में तो टैक्स वगैरह लगा दिए थे। किस पे? जो रेशम यहाँ से दूसरे जगह जा रहा है तो रेशम के जो बड़े बड़े व्यापारी थे उस पर काफ़ी टैक्स लगाए। ये कनिष्क जो है ना, बहुत सारा टैक्स लगा लगा के धन को एकत्रित किया, जमा किया, क्योंकि रेशम खूब फल फूल रहा था उस वक्त। भारत के मध्य भाग में रेशम होता था और पूरा का पूरा लगभग एशिया को वे बांटता था, बेचता था अपना माल। तो कनिष्क को मौका मिल गया कि भाई रेशम इतना इतना हो रहा है तो क्यों ना हम यहाँ से कुछ ना कुछ तो टैक्स लगा लगा के पैसा कमाएँ। पैसा कमाने का रास्ता ढूंढ रहे थे कनिष्क, तो अच्छा खासा टैक्स लगा दिए व्यापारी पर। तो जो रेशम व्यापारी हैं वो अच्छा खासा टैक्स कनिष्क को दे करके कनिष्क को थोड़ा अमीर बना दिए। और कनिष्क के समय में अगर देखोगे तो कुषाण ने लगभग, जो कुषाण वंश था तो वो रेशम मार्ग पे अपना अधिकार लगभग बना ही लिया था, क्योंकि उसको पता था कि भाई यहाँ से इनकम जनरेट किया जा सकता है। रेशम डायरेक्ट मिडिल ऑफ एशिया से एक्सपोर्ट होता था लगभग पूरा एशिया में, ठीक है। इतना पैसा कमा लिया ना कनिष्क, इतना पैसा कि भाई कनिष्क के द्वारा मतलब इतना काफ़ी टैक्स इसको रेशम के माध्यम से इतना टैक्स मिल गया कनिष्क को कि समझ लो कि ये सबसे पैसा तो इतना कमा लिया कि युद्ध वगैरह तो जीत ही लिया, और इन्होंने इतना पैसा कमाया कनिष्क रेशम वगैरह का बिजनेस से, इन्होंने सिक्का वगैरह सोना का चला दिया, क्योंकि इसके पास पैसा वगैरह का कोई कमी था ही नहीं, क्योंकि रेशम से खूब पैसा कमाया था, तो खूब सारा सोना का सिक्का वगैरह ये दबा के चलाया। और फिर कुषाण जो हैं, कुषाण वंश के ही ना कनिष्क थे, आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? फिर जो कुषाण के द्वारा सोना वगैरह का सिक्का चलाया गया। अच्छा, हिंद यूनानी ने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे और कुषाण वंश ने सबसे कह लो कि शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे। एकदम 24 कैरेट गोल्ड का जो सोने का सिक्का है वो कुषाण वंश के कनिष्क इन्होंने जारी किया था। लेकिन यदि पूछा जाए बाबू सबसे पहले कौन जारी किया था, तो आप बताना हिंद यूनानी सबसे पहले जारी किए थे। अच्छा, सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के किसके द्वारा चलाया गया था? तो सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के कनिष्क के द्वारा चलाया गया था, जो कि कुषाण वंश का राजा हुआ करता था, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के यदि चलाया गया है तो आप सीधे गुप्त शासक के पास चले जाओ, क्योंकि गुप्त वंश का इतिहास पढ़ोगे तो वहां से सबसे ज़्यादा सोना का सिक्का, सबसे देखो इतिहास पढ़ा रहे हैं आपको तो थोड़ा सा कंफ्यूज कहाँ पे होगा। पहला क्वेश्चन पेपर में आ सकता है कि सबसे ज़्यादा सोना का सिक्का, ठीक है, तो यदि अमाउंट आ जाए ना कि भाई सबसे ज़्यादा सोना का सिक्का, तो आंख मूंद के आप गुप्त शासक लगा देना। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किसके द्वारा चलाया गया, तो सबसे शुद्ध सोने के सिक्के यदि किसी के द्वारा चला गया तो उसका क्या नाम था?
शुद्ध कौन चलाया? कनिष्क चलाया, सबसे शुद्ध, क्योंकि इसके पास पैसा वैसा बहुत हो गया था। कैसे पैसा जनरेट किया था? रेशम का बिजनेस किया था। अच्छा ठीक है, सबसे पहले सोने के सिक्के यदि वो सब जो जनजाति भारत में आए थे उठ के मिडिल ऑफ एशिया से, तो उन्होंने सबसे पहले सोने के सिक्के किनके द्वारा चलाए गए? तो इसमें इस क्रम में सबसे पहले हिंद यूनानी जो थे, इन्होंने सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए थे। तो ऑलमोस्ट आपका जो डाउट था बाबू वो तो क्लियर हो गया, कहीं से कोई डाउट वाउट तो बचा नहीं है ना। यहाँ यहाँ तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, गुप्त काल का जो समय था वो बहुत ही लंबा चला। आप तो पढ़े ही, आपको समझ में आ ही गया होगा कि कहीं कितना ज़्यादा हम वीडियो चंद्रगुप्त मौर्य पे दे रखे हैं, है ना। बहुत लंबा समय गुप्त काल का लगभग खींच लिया। अच्छा, गोल्ड कॉइन जो है, गोल्ड कॉइन से रिलेटेड टॉप तीन पॉइंट बनता है, यहाँ से आपको प्रश्न पक्का पूछे ही जाएंगे। कनिष्क द्वारा रेशम मार्ग पर अधिकार करना, क्योंकि कनिष्क द्वारा जो है वो रेशम मार्ग पे अधिकार कर लिया, और मतलब कई एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आपको पूछे ही जा सकते हैं कि रेशम मार्ग पे कि-, किसने अधिकार किया था। तो कनिष्क ने अपना पूरा कब्जा, कनिष्क को समझ में आ गया था कि रेशम मार्ग को यदि अच्छे से अधिकार कर लिए तो नोटों की बारिश होने वाली है, पैसे की कोई कमी होने वाली नहीं है फ्यूचर में, और अच्छा खासा वो पैसा छाप लिया। ठीक है, यहाँ से प्रश्न तो पूछे ही जाएंगे। रेशम मार्ग जो है वो भारत के ही लगभग रीजन में पड़ता था, बट एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर जो है रेशम का उस वक्त चाइना भी था। कौन था? चाइना भी था। ऐसा मत समझना कि भारत एक लौता प्रोड्यूसर था रेशम का, ऐसा कुछ नहीं है। उसी वक्त आपका चाइना भी एक बढ़िया प्रोड्यूसर था, लेकिन चाइना था तो अपना कंट्री को अमीर बना रहा था, उससे हम लोगों को क्या मतलब है ना। चाइना प्रोड्यूसर अच्छा था, भारत के रास्ता से तो चाइना अपना माल ले ही जाता था, मिडिल ऑफ एशिया तक सप्लाई करता था। तो होता क्या था कि कनिष्क जो था वो तो रेशम मार्ग पे ही कब्जा बना लिए थे, तो जो माल चाइना से उठ के भी आता था ना, तो वो रेशम मार्ग होते हुए ना मिडिल ऑफ एशिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं चाइना वगैरह से भी टैक्स इसको दबा के आता था। ठीक है, और कनिष्क भारत में आने के बाद अपना बौद्ध धर्म वगैरह को स्वीकार कर लिया बढ़िया से, क्योंकि कनिष्क को बौद्ध धर्म बहुत पसंद था। उसका जो भी स्टोरी सुना, कल्चर सुना, रूल्स एंड रेगुलेशन जो प्रैक्टिस करना था वो बौद्ध धर्म के अंदर, कहीं ना कहीं इस, इस चीज़ से कनिष्क काफ़ी प्रेरित हुआ और इसको अडॉप्ट भी कर लिया। सही बात है कि बौद्ध धर्म अपने आप में एक बहुत ही शांति, बहुत बढ़िया मतलब धर्म है। कहीं ना कहीं ये धर्म को प्रैक्टिस करने के बाद आप अपने जीवन में आ, मतलब निश उसको कहते हैं ना कि निस्वार्थ। आपके अंदर किसी भी प्रकार का स्वार्थ बचेगा ही नहीं अगर आप बौद्ध धर्म को प्रैक्टिस करने लगोगे। किसी भी चीज़ का लालच लालसा होगा ही नहीं। लालच लालसा ये सब जो है ना, यही आपको जीवन में तकलीफ़ देता है। ये बौद्ध धर्म डायरेक्ट रूप से बताते हैं कि यदि आपके जीवन में संतुष्ट संतुष्ट नहीं हो तो ये आपको सब दिन तकलीफ़ देते रहेगा। और मनुष्य का जैसा नेचर है कि इसका संतुष्टि का कोई लिमिट है ही नहीं। ये अपना गोल बनाएगा, मेरे को दो लाख रुपया कमाना है, जब कमा लेगा तो फिर गोल बढ़ा देगा, चार लाख कमाना है। तो बौद्ध धर्म यही समझाया कि यदि आप संतुष्ट हो जाओगे तो आपका जीवन कहीं ना कहीं सफल है और शांति से व्यतीत होगा, जो भी जीवन है। इस प्रकार से जो भी अलग अलग मिडिल ऑफ़ एशिया से उठ के जनजाति आए तो उन लोगों को ये बौद्ध धर्म की जो बातें थी काफ़ी पसंद आती थी। और भी काफ़ी चीज़ें हैं, लाइन्स हैं बौद्ध धर्म की, जो अपने आप में काफ़ी बड़ाई करने लायक लाइन है, ठीक है। बौद्ध धर्म के जो महायान शाखा थे तो महायान शाखा को जो कनिष्क हैं उसको ही स्वीकार किया, महायान शाखा को, है ना। अच्छा, एक चीज याद रखना कि ये केवल स्वीकार ही नहीं किया, बल्कि फोर्थ बौद्ध संगति जो हुआ ना, उसमें उस उसको भी बढ़ चढ़ के एकदम इसका कार्यक्रम करवाया, बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए कनिष्क, और चौथे बौद्ध संगति का आयोजन भी करवाए थे कनिष्क, ठीक है। कनिष्क के समय ही चौथे बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था और इसकी अध्यक्षता जो है बाबू वो वासुमित्र के द्वारा की गई थी। थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, जो वासुमित्र थे उनके द्वारा ही इन इसकी अध्यक्षता की गई थी। और फोर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कश्मीर के कुंडल वन वाला क्षेत्र में हुआ था। यहाँ तक समझ में आ रहा है? जो चौथा बौद्ध संगति है उसका आयोजन कहाँ हुआ था? कश्मीर के कुंडल वन वाला क्षेत्र में हुआ था। और भारतीय इतिहास में सबसे शुद्ध सोने के सिक्के यदि किसी ने चलाया है तो सबसे शुद्ध कनिष्क चलाया है। क्यों शुद्ध चलाया है? क्योंकि कनिष्क नोट नहीं, नोटों का गड्डी छापा है। कहाँ से? रेशम मार्ग से। रेशम मार्ग से इतना पैसा कनिष्क छापा है कि क्या ही आपको हम बोले, भाई साहब बहुत कमाया है। चाइना चाइना वाइना का जो माल आता था रेशम मार्ग से, उससे भी लूटा है। हमारा middle of middle of Bharat में, मतलब मध्य भारत में काफ़ी रेशम होता था, यहाँ से भी माल जब एक्सपोर्ट होता था दूसरे कंट्री तो टैक्स लेता ही था दबा के। तो कहीं ना कहीं कनिष्क को पता था कि अमीर बनने का जो सबसे सटीक रास्ता है वो रेशम मार्ग ही इनको अमीरी तक पहुँचा देगा। चीज़ें समझ में आ रहा है? तो इस प्रकार से इतना पैसा कमा लिए कनिष्क की भैया शुद्ध सोने की सिक्का जारी कर दिए। कैसा सिक्का जारी किए? शुद्ध सोने की सिक्का। अच्छा, और कुछ बातें तो बाबू जो गंधार है, मथुरा कला है, ये सब जो चल, इस सब चीज़ का जो विकास हुआ है वो कनिष्क के ही शासन काल में हुआ है। गांधार कला, मथुरा कला वगैरह का जो विकास हो गया है वो कनिष्क के शासन काल में हुआ था। और तो और एक चीज़ याद रखो, कुछ ऐसे भी गंधार कला हैं जो पश्चिमी सीमा क्षेत्र में पड़ता है। जैसे कि गांधार कलाकारी जो है वो भारत के लगभग धीरे धीरे तो पूरा भारत में फैलने लगा, लेकिन जो अधिकांश इसका कलाकारी देखा गया गंधार का, तो वो पश्चिमी सीमा क्षेत्र में ही पड़ता है प्रमुख रूप से, जो आपका सिंध पाकिस्तान वाला क्षेत्र है ना, जो उसी साइड, उसी को ना पश्चिमी सीमा क्षेत्र में लगभग कह लो, तो गांधार कला वहीं से विकसित भी हुआ। हम आपको शुरू से ही बताए जा रहे हैं, मेरा विगत जितने भी वीडियो आए हैं हम उस हर एक वीडियो में आपको बताएँ कि जो गांधार कला है उसका जो विकस, मतलब कहीं ना कहीं वो जो विकसित हुआ है वो पश्चिमी सीमा क्षेत्र के ही रीजन से हुआ है। अच्छा, एक चीज़ याद रखना, जो भी कलाकारी विकसित हुई है उसमें जो यूनानी थे, हिंद यूनानी है ना, और भारतीय कला, यूनानी कला और भारतीय कला दोनों का मिश्रण हो गया, मतलब दोनों ही अपना अपना कल्चर को मिला करके एक नया ही कला को विकसित किए। क्योंकि जब भारत में हिंद यूनानी आए थे तो उन्होंने अपना कुछ कल्चर दिया और भारतीय से भी बहुत सारा चीज़ लिया, सीखा, और दोनों का मिश्रण हो गया, तब जा कर के एक नया कला का एक नया कला का जन्म होता है जिसका नाम होता है गांधार कला। गांधार कला ऐसा कभी तुम मत सोचना कि ये हिंद यूनानी का ही दिया हुआ कला है, मिडिल ऑफ एशिया वाले ही ये कला को जन्म दिए, नहीं, हमारा भारतीय कला भी जो था उसको भी मिला लो, हिंद यूनानी का जो कला था उसको भी मिला लो, ये दोनों कला का जो मिश्रण है इसी को हम गांधार कला कहेंगे, गांधार कला। क्योंकि जो हिंद यूनानी थे, है ना, यूनानी भी कहीं ना कहीं पश्चिमी सीमा क्षेत्र के तरफ, हिंद यूनानी कहाँ पड़ता है, पश्चिमी सीमा क्षेत्र अगर देखा जाए, पाकिस्तान अफगानिस्तान के ही बाद अगर देखा जाए तो उसी तरफ पड़ता है। तो उन लोगों का भी जो कल्चर था कला का, अपना अपना जो डिजाइन करते थे, तो कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट सेम था जो हमारा भारत में कला को प्रैक्टिस किया जाता था। तो ये दोनों को मिला करके जो नया कला का जन्म हुआ उसी का नाम मिश्रण को क्या कहते हैं, गांधार कला। यहाँ तक कोई डाउट नहीं, गांधार कला कहकर पुकारेंगे। हिंद यूनानी प्लस भारतीय कला, फिर से रिपीट कर रहे हैं, हिंद यूनानी प्लस भारतीय कला कॉल्ड गंधार कला, ये दोनों कला मिल करके गंधार कला बना है।
कंप्लीट रूप से मिश्रण है बाबू। और एक चीज याद रखना, आप मेरे वीडियो को एक बार सुनते हो ना कुछ नहीं होगा, आप मेरे वीडियो को कम से कम तीन बार, चार बार, पाँच बार, जब तक रटा नहीं जाए एक घंटा का लेक्चर आपके मुँह में, तब तक आप लेक्चर को सुनते ही रहो। जितना रिवीजन करोगे कॉन्सेप्ट उतना क्लियर होगा। और हम आपसे प्रॉमिस करते हैं आप आईएएस तक में अपना डंका बजा दोगे, इतना डिटेल से आपको पढ़ा रहे हैं। आप इससे डिटेल्स क्या हो सकता है, चीज़ों को अच्छे से समझ जाओगे, अच्छे से पढ़ लोगे ना वीडियो को, कोई एनसीईआरटी टच करने की ज़रूरत नहीं है। सब नॉलेज परिपूर्ण आपको हम कोशिश कर रहे हैं देने का। एक बार अच्छा कॉन्सेप्ट आपके माइंड में बन जाएगा, पूरा का पूरा जीवन भर इससे आपको फल मिलते रहेगा। कहाँ पे? मेंस में। पीटी में तो मिलेगा ही, पीटी में मिलना सरप्लस है, तो निश्चिंत है। लेकिन बाबू पीटी में पूर्ण रूप से अगर लेक्चर पे ही पीटी निकल जाए थोड़ा सा तो टफ है, क्योंकि पीटी निकालने के लिए आपको दस पंद्रह हज़ार क्वेश्चन प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा। ये जो सोचोगे बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस किए हुए पीटी फोड़ देंगे कॉन्सेप्ट क्लियर करके, तो थोड़ा सा तो मतलब मेरे अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बनाओ ऐसा कि हाँ पीटी अपने जगह, मेंस अपने जगह, ठीक है। अच्छा चलो, यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया। कंप्लीट मिश्रण देखने को मिलता है। गंधार कला जो है कंप्लीटली बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, कंप्लीट रूप से। जो गंधार कला शैली है ना वो कंप्लीट रूप से बौद्ध धर्म से ही जुड़ा हुआ है। मथुरा कला जो है, हम पिछला वीडियो में पढ़ाए थे, वो कौन सा धर्म से जुड़ा हुआ है? जैन वगैरह का जो कल्चर है उसमें मथुरा मतलब जैन धर्म से कंप्लीट रूप से जुड़ा हुआ है। जबकि अगर आप देखोगे आपका गांधार कला तो वो बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है। मथुरा कला पूरी तरह भारतीय कला था। I can repeat, मैं फिर से रिपीट कर सकता हूँ क्या? मथुरा कला जो था वो पूरी रूप से भारतीय कला था, क्योंकि मथुरा कला जो था वह पूरी तरह भारत के ही बीच में पड़ता है। मथुरा कहाँ पड़ता है? भारत के ही बीच वाले सीमा क्षेत्र में, मतलब एकदम मिडिल मथुरा। मत आप मैप खोल लो इंडिया का, खोल लिए आप देखो मथुरा कहाँ पड़ता है, तो एकदम आपको बीच में नजर आएगा मथुरा, है ना। तो जो बीच में नजर आ रहा होगा, तो जो हम भारतीय लोग थे उस वक्त हम ही लोग ना मिल के बनाए थे, मथुरा कला का जन्म हुआ था, मथुरा शैली। और जो मथुरा पूरी तरीका से स्थानीय कल्चर पे बेस्ड है, कंप्लीट रूप से शुद्ध देसी कला इसको कह लो, बिल्कुल देसी कला है मथुरा। जबकि बाबू गंधार मिलावट है, किसका किसका? हिंद यूनानी का और भारतीय कला का। गंधार शुद्ध नहीं है बाबू, हिंद यूनानी प्लस भारतीय कला मिलकर के गंधार बना है। लेकिन मथुरा कला का बात करें तो मथुरा कला का बात ही कुछ अलग है, क्योंकि मथुरा कला भारत के एकदम मिडिल वाले भाग में विकसित हुआ है, है ना। इसी कारण से मथुरा कला जो है वो कहीं ना कहीं बिल्कुल शुद्ध देसी भारतीय कला ही बना है, इसमें नो मिलावट, नो कुछ, कोई यूनानी त्यूनानी नहीं, शुद्ध भारतीय कला है मथुरा कला। और मथुरा कला जो है ना वो जैन धर्म से जोड़ा जाता है। क्यों जोड़ा जाता है? दोनों ही कला को अलग-अलग धर्म पे क्यों जोड़ा जा रहा है? क्योंकि दोनों ही कलाएं में जो भी चीज़ें बनाई गई है, जैसे कि आप देखोगे गंधार कला तो बौद्ध धर्म की मूर्तियां वगैरह बनाने में बहुत संभव सहायता किया है मथुरा कला थी, सॉरी गांधार कला। जबकि जैन धर्म की बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई है कौन सा कला से? मथुरा कला से। अभी भी आप मथुरा पेंटिंग्स वगैरह देखते होंगे तो ये सब हमारा भारतीय का ही then है, इसमें कुछ मिलावट नहीं कि हाँ एकदम मिडिल ऑफ एशिया से उठ के कोई आते हैं और हम लोगों को मथुरा पेंटिंग्स वगैरह बनाने सिखाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग भारतीय उसको खुद से जन्म दिए हैं और देश दुनिया में फेमस किए हैं। आज भी मथुरा कला जो है वो कहीं ना कहीं बहुत फेमस है, है ना, बहुत फेमस है मथुरा कला। जैन धर्म की मूर्ति बनाने में पारंगत हासिल है बाबू मथुरा कला के पास। गांधार कला बौद्ध धर्म की काफ़ी मूर्ति बनाई है और दोनों ही कला का जो विकास है स्पेशली कनिष्क के शासनकाल में ही हुआ था। किसके शासनकाल में? कनिष्क के ही शासनकाल में लगभग दोनों कला का विकास हुआ था। अच्छा, एक चीज याद रखना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, हम आपको बता रहे हैं। कुछ ऐसे व्यक्ति, मतलब कह लो कि कुछ ऐसे व्यक्ति थे जो कनिष्क के दरबार में ही रहते थे। इन लोगों का नाम पूछा जा सकता है एग्जाम में। अब आप बोलोगे सर कौन व्यक्ति रहते थे? तो बाबू जैसे अश्वघोष है तो अश्वघोष वगैरह का नाम आ सकता है। क्यों? क्योंकि अश्वघोष ने बुद्ध चरित की रचना करा था। ये किनके दरबार में रहता था? कनिष्क के दरबार में रहता था। बौद्ध चरित, बुद्ध चरित एक पुस्तक है। बुद्ध चरित को तुम कह लो कि बौद्ध धर्म का रामायण कह लो, मतलब इस लेवल का बुक है। बुद्ध चरित को क्या कह सकते हो? बौद्ध धर्म का रामायण कह लो। क्योंकि अगर बौद्ध धर्म के बारे में अगर बढ़िया से जानकारी लेना है तो आपको बुद्ध चरित को पूरा बढ़िया से पढ़ना पड़ेगा। इसमें लगभग वही बात लिखा गया है जो गौतम बुद्ध ने उपदेशों के माध्यम से दूसरे को बताने का काम करते थे। बुद्ध चरित वह बात मतलब पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगी जो गौतम बुद्ध को अघोर तपस्या करने के बाद ज्ञान हासिल हुआ था और उसी ज्ञान जो है हासिल करने के बाद उन्होंने बांटना शुरू किया और उसी ज्ञान को कंप्लीट रूप से रखा गया है किसमें? पूरा का पूरा जीवन की कहानी की वृत्तांत अश्वघोष में दिया गया है। ठीक है, अश्वघोष के द्वारा लिखा गया पुस्तक बौद्ध चरित बौद्ध चरित में लिखा गया है, ठीक है। अच्छा, एक चीज याद रखना, बौद्ध चरित को बौद्ध धर्म का रामायण कहा जाता है, ये इस चीज को एकदम माइंड में साट लो, यहाँ से क्वेश्चन तो आएंगे ही। अच्छा, एक पुस्तक और है बाबू, चरक। चरक जो है, चरक भी कनिष्क के ही दरबार में एक बहुत बड़े विद्वान थे चरक, ठीक ना, ये रहते थे। और इन्होंने भी एक चरक जो है एक पुस्तक की रचना करी थी कनिष्क के ही दरबार में रह करके। चरक संहिता नाम की पुस्तक था। क्या था? चरक संहिता। और चरक जो है भारत में आ, वो पुस्तक को यदि पढ़ोगे तो आपको चिकित्सा वगैरह के क्षेत्र में कह लो कि इस पुस्तक को जनक कहा गया है। चरक के द्वारा लिखित पुस्तक चरक संहिता चिकित्सा के क्षेत्र मतलब कह लो कि चिकित्सा वगैरह के जो उस वक्त डॉक्टर वगैरह कम होता था, तो इलाज वगैरह करने के लिए, हर एक बीमारी का इलाज वगैरह करने के लिए अच्छे से चरक संहिता को अगर कोई पढ़ लेता था तो वो डॉक्टर ही बन जाता था, क्योंकि चरक संहिता में कोई अंग्रेजी दवा का मतलब ज्ञान नहीं दिया गया था। चरक संहिता में बताया गया था कि हमारा देसी नुस्खा को किस प्रकार से किया जाए जिससे बड़े से बड़े बीमारी को छुड़ाया जा सके। हमारा आयुर्वेद का कल्चर कैसा था, हमारे जो ऋषि मुनि लोग थे कौन कौन सा जड़ी बूटी वगैरह से दवाई बनाते थे, क्या कुछ जंगल में पड़ा हुआ है जिससे कि हमारा स्वास्थ्य उस चीज़ को खाने के बाद ठीक हो सकता है। उस वक्त भी बीमारी होती थी लेकिन जो दवाई बनती थी वो कंप्लीट रूप से शुद्ध देसी मेथड से बनती थी, उसमें कोई मिलावट केमिकल्स का नहीं होता था। तो जब आप चरक संहिता का अच्छे से पढ़ लोगे तो आप कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा आयुर्वेद का डॉक्टर बन जाओगे। और ये किनके द्वारा लिखा गया था? चरक के द्वारा लिखा गया था पुस्तक। और यहाँ से भी प्रश्न निकल के आएंगे। चरक भारत में चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत बड़ा इनको जनक माना जाता है। और जो सुश्रुत नाम के एक बहुत बड़े विद्वान थे, और सुश्रुत भी कनिष्क के ही दरबार में रहते थे। अब आप बोलोगे सर ये क्या करते थे? तो सुश्रुत ने एक सुश्रुत संहिता नाम की पुस्तक की रचना की। सुश्रुत ने सुश्रुत, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूज है तो आप गूगल पे चेक कर सकते हो। और इन्होंने सुश्रुत नाम की एक पुस्तक की रचना करा। और भारत में जो आपका शल्य चिकित्सा है ना, शल्य चिकित्सा, शल्य चिकित्सा का जनक इन्हें माना जाता है। और इनके अलावा आप नागार्जुन, नागार्जुन वगैरह ये लोग भी बहुत बड़े राइटर थे। और ये सब भी जो नागार्जुन थे ये भी कनिष्क के दरबार में ही रहते थे। और नागार्जुन को भारत का आ, कह लो आइंस्टाइन माना गया है। किसको? नागार्जुन को।
ये भी किनके दरबार में रहते थे? कनिष्क के दरबार में रहते थे। और नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन माना जाता है। अब आप बोलोगे क्यों माना जाता है सर, पागल हो गया क्या ये, नागार्जुन ऐसा क्या कर दिया? तो नागार्जुन जो था बाबू, इन्होंने शून्यवाद का सिद्धांत दिया। क्या दिया? शून्यवाद का सिद्धांत, है ना। इसकी इन्होंने खोज करा है शून्यवाद का सिद्धांत का। कुषाण सबसे ज्यादा शुद्ध सोने के सिक्के जरूर जारी किए हैं, बट सबसे ज्यादा मात्रा में यदि तांबे के सिक्के किसी ने जारी किए थे तो कौन थे वो? कुषाण ही थे। कौन थे? कुषाण। सबसे ज्यादा मात्रा में तांबे के सिक्के जारी किए थे किसने? कुषाण ने। और हम मौर्य वंश के पतन के बाद हम देखेंगे तो भारत में कुछ विदेशी जाति का प्रवेश हो जाता है, क्योंकि अशोक वगैरह जो है मौर्य वंशज वगैरह समाप्त होने लगता है, उनके वंशज अलग-अलग टुकड़े में बंटने लगते हैं। कहीं ना कहीं हम समझ गए थे कि जो मौर्य वंश है उसका पतन हो, होते हुए दिख रहा है भारत की भूमि से, तो जो विदेशी जाति है वो प्रवेश करने लगता है। हम तो बताए थे ना, हिंद, यूनानी, शक, पल्लव, कुषाण, ये सब विदेशी जाति था और यही सब भारत में प्रवेश किया था और भारत में अपना शासन को स्थापित करने के क्रम में कई विशेष, कह लो कि कई विशेषताएँ देखने को मिलती है। जहाँ से प्रश्न आएँगे हम वही पढ़ाएँगे। मेरा एकदम कोशिश रहता है कि एकदम फालतू एक्स्ट्रा नहीं पढ़ाएँ, ठीक ना। चीज़ें अगर आपको अच्छे से समझ में आ रहा है तो आप चीज़ों को बार-बार रिवाइज करो, ठीक है। आप जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे, है ना, उतना ही आपका चीज़ें अच्छा हो जाएगी। क्योंकि वीडियो तो एक बार बनाने में जो मेहनत लगता है और एक बार वीडियो बन गया तो आपको सब दिन के लिए हो जाता है, है ना। चीज़ें समझ में आ रहा है? कोई डाउट? आ, हम लोग आप सोच रहे हैं कि गुप्त साम्राज्य का एक अलग वीडियो लाएँ, क्योंकि आप कुषाण वगैरह के बत-, कुषाण वगैरह के जो कुषाण का आपका हिस्ट्री पढ़ा रहे थे, जो भी विदेशी वंशज प्रवेश किए थे भारत में, चा-, चाहे वो हिंद यूनानी हो, चाहे वो कुषाण हो, चाहे वो शक हो, चाहे वो पल्लव हो, ये सब प्रवेश कब किए थे? जब ह-, ये सब प्रवेश तब किए थे जब कहीं ना कहीं चंद्रगुप्त मौर्य के वंशज जो हैं वो कहीं ना कहीं खत्म होते हुए, उनका पतन होते हुए दिख रहा था, तभी विदेश, कुछ विदेशी आक्रमण होती है भारत पे। तो वो जो फेज था, चारों जो विदेशी जाति थे, शक, पल्लव, हिंद यूनानी और कुषाण, इनके हिस्ट्री तो हम अच्छे से आपको पढ़ा दिए। और यहाँ से जो बेसिक सवाल आएँगे, जितना हम पढ़ाए उससे बाहर जाने वाला नहीं है। क्वेश्चन आप लगा लेना, जो विदेशी जनजाति था उन पे भी क्वेश्चन बना लेना, मौर्य वंश पे भी कम से कम 200-300 क्वेश्चन लगा लेना अच्छे से, अशोक पे भी कुछ क्वेश्चन लगा लेना। अब हम सोच रहे हैं एक सेपरेट वीडियो लाते हैं गुप्त साम्राज्य पे, क्योंकि आप लोग भी बोर्ड फील कर रहे होंगे, हम पिछले 10-15 वीडियो से मौर्य एम्पायर ही पढ़ा रहे हैं, है ना।
तो खैर, जो जितना बड़ा चैप्टर है, हम कोशिश करते हैं कि एक भी चीज़ ना छोड़ें, अधिकांश कंटेंट देने का प्रयास करें जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो और शुद्ध देसी भाषा में आपको चीज़ें समझ में अच्छे से आ जाए। किसी भी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप फील फ्री कमेंट कर सकते हो। कमेंट बॉक्स आपके लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन खुला हुआ है, आपका जो भी डाउट है उसका आंसर हम कमेंट बॉक्स के थ्रू दे देंगे, ठीक है। चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा, अब आप नया चैप्टर के साथ आगे बढ़ोगे और उसका नाम रहेगा गुप्त साम्राज्य। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है गुप्त साम्राज्य, पढ़ोगे तो मज़ा आएगा, ठीक है। और चलिए, गुप्त साम्राज्य पे आप नेक्स्ट वीडियो लाएंगे, आ, बहुत मज़ा आने वाला है गुप्त साम्राज्य पे। आपने मौर्य साम्राज्य को भी काफ़ी इंजॉय करा। आप मेरा वीडियो को फास्ट करके सुनिए, क्योंकि वीडियो तो कहीं ना कहीं बड़ा रहता है, बात को समझाने के माध्यम से वीडियो बड़ा हो जाता है, है ना। चलिए, जय हिंद, जय भारत।